मध्य प्रदेश में इस साल के अंत में विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं और इन विधानसभा चुनाव से पहले मध्य प्रदेश में सियासत काफ़ी ज़्यादा गरमाई हुई है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी अब यहां पर कई बड़े दाव खेल सकती है, लेकिन दूसरी ही तरफ कांग्रेस भी पीछे नहीं हटने वाली है। कांग्रेस ने कर्नाटक की विधानसभा चुनाव में जीत हासिल की है। 224 में से 135 सीटों पर कांग्रेस जीत हासिल की है। ऐसे में देखा जाए तो कांग्रेस यहाँ पर अहम रणनीतियां भी बना रही है। सबसे बड़ी चुनौती यहाँ पर माने जा रहे हैं बीजेपी खेमे से केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया, जो एक वक्त कांग्रेस का हिस्सा रहे लेकिन आज वह बीजेपी में है। ऐसे में देखा जाए तो ना सिर्फ सिंधिया को चुनौती देने के लिए, पूरे ही बीजेपी खेमे को चुनौती देने के लिए अब आलाकमान यहाँ पर राष्ट्रीय महासचिव priyanka gandhi वाड्रा को कुछ अहम जिम्मेदारियां सौंप सकते हैं। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं next9news। दरअसल आपको बता दें कि अब यहाँ पर कई सियासी उलटफेर देखने को मिल रहा है। कर्नाटक में हार के बाद बीजेपी अब यहाँ पर सियासी दाव खेल सकती है। मध्य प्रदेश से मुख्यमंत्री रहे और कांग्रेस से प्रदेश अध्यक्ष kamalnath ने साफ तौर पर कहा था कि बीजेपी अब खरीद फरोख्त कर सकती है। दूसरी ही तरफ बीजेपी दो गुटों में बंटती हुई दिखाई दे रही है। एक तरफ है सिंधिया गुट और दूसरी ही तरफ बीजेपी के खुद नेता हैं। यहाँ पर एक दूसरे पर बयानबाजी का सिलसिला जारी है और इसी बीच कांग्रेस खेमे से priyanka gandhi वाड्रा को लेकर एक बेहद बड़ी अहम खबर सामने आ चुकी है। दरअसल आपको बता दें कि कांग्रेस पार्टी की बम्पर जीत के बाद अब आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस रणनीतियां बना रही है। कांग्रेस पार्टी ने अपनी तैयारियों की शुरुआत कर दी है। मध्य प्रदेश के महाकौशल में अगले महीने priyanka gandhi का रोड शो और पब्लिक रैली होने वाली है। एमपी में बीजेपी की डबल इंजन की सरकार को अब यहां पर kamalnath और कांग्रेस पार्टी से priyanka gandhi फिलहाल बड़ी उम्मीद लगाए बैठे हैं। बता दें आपको, kamalnath की अगुवाई में कांग्रेस पार्टी मध्य प्रदेश में आगामी अभियान का श्री गणेश महाकौशल इलाके से करने जा रही है। दो राज्यों में कांग्रेस की जीत के बाद स्टार प्रचारक के तौर पर priyanka gandhi 12 जून को महाकौशल की राजनीति के केंद्र जबलपुर से मध्य प्रदेश में मिशन इलेक्शन की शुरुआत करेंगी। कांग्रेस अभी से जबलपुर में priyanka gandhi के रोड शो और आम सभा ऐतिहासिक बनाने की तैयारी में है और इसमें अभी देखा जाए तो तकरीबन एक से डेढ़ लाख लोगों की भीड़ जुटाने का दावा किया जा रहा है। ऐसे में देखा जाए तो कर्नाटक के विधानसभा चुनाव में जीत हासिल की गई कांग्रेस की तरफ से क्रेडिट मिला राहुल गांधी, priyanka gandhi को और हिमाचल प्रदेश के विधानसभा चुनाव में क्रेडिट मिला priyanka gandhi वाड्रा को। तो यहाँ पर मध्य प्रदेश में सत्ता की चाबी अभी फिलहाल देखा जाए तो पांच इलाकों में बटी हुई है। राजनीतिक जानकार कहते हैं कि मध्य प्रदेश में सत्ता की चाबी पांच इलाकों में बटी हुई है। प्रदेश को भौगोलिक रूप से महाकौशल, ग्वालियर चंबल संभाग, मध्य भारत, निमाड़, मालवा, विंध्य और बुंदेलखंड इलाके में बांटा गया है। दूसरी ही तरफ देखा जाए तो महाकौशल में जबलपुर, छिंदवाड़ा और कटनी, सिवनी, नरसिंह, मंडला, डिंडोरी और बालाघाट जिले आते हैं और परिणाम हमेशा यहाँ पर चौंकाने वाले रहे हैं। तो अब देखा जाए तो यहाँ पर कांग्रेस पार्टी 12 जून को विजय संकल्प यात्रा की शुरुआत करने जा रही है और यहाँ पर प्रियंका गांधी वाड्रा हिमाचल के बाद कर्नाटक में प्रचार की कमान संभाली, तो वहीं प्रियंका ने जबलपुर में पहली बार रैली के पीछे एक खास वजह बताई। मालवा और मध्य भारत के इलाकों में भारत जोड़ो यात्रा के दौरान राहुल गांधी ने व्यापक जनसंपर्क किया और इसी वजह से प्रियंका को महाकौशल के एपी सेंटर जबलपुर को अब चुना गया है। देखते हैं कि प्रियंका गांधी वाड्रा यहां पर बीजेपी को ज्योतिरादित्य सिंधिया को चुनौती दे पाने में कितना सफल होती हैं। महिला वोट बैंक को लगातार वह बढ़ावा दे रही हैं। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।